हेलो फैंस मैं आपके साथ मूंग डाल डोसा की रेसिपी शेयर करूंगी यह हाई इन प्रोटीन होता है अगर आप अपना वेट रिडियूस करना चाह रहे हैं तो आप इसको ब्रेकफास्ट में इंक्ल्यूड कर सकते हैं इसे तयार करने के लिए आपको एक कटोरी मूंग डाल चाहिए एक कटोरी मूंग डाल ले लीजिए और उसे अच्छे से तीन से चार बार पानी से धो लीजिए जब आप मूंग डाल को अच्छे से धो ले तो इसे अब 10 मिनट के लिए गरम पानी में भिगोकर ढखकर रख दीजिए 10 मिनट बात अब ये दाल बिकल तयार है अब हम डोसे का बैटर तयार करेंगे उसके लिए हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें इस दाल को एड़ कर देंगे बैटर के लिए इसमें हम एक हरी मिर्च, दो सूखी लाल मिर्च, थोड़ी सी अद्रक, वन टेबल स्पून जीरा और वन स्पून नमक एड़ करेंगे इसे ब्लेंड करने के लिए हम इसमें काटोरी पानी मिलाएंगे और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे ताकि एक स्मूद सा बैटर आपका तयार अब मूंग दाल का बैटर बिलकुल तयार है और अब हम इनका डोसा बनाना स्टार्ट करेंगे अब आप एक पैन ले लीजिए और वो जब थोड़ा सा गरम हो जाए तो उसके उपर हम ये बैटर अच्छे से फैला देंगे और इसका एक क्रिस्पी सा डोसा तयार करें अब थोड़ा थोड़ा सा घी लगाकर दोनों साइड से अच्छे से सेख लें और आपका क्रिस्पी मूंगदाल डोसा बिल्कुल तयार है आप इसे ब्रेकफास्ट में टमाटर की चटनी धनिये की चटनी या कोकनेट चटनी किसी के साथ भी ले सकते हैं अब आपका क्रिस्पी मूंगदाल थोड़ा है आपका कोका क्रिस्पी मूंगदाल थोड़ा दोनी झाल तयार हैं